Everyone welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है your strength and weakness according to opposite gender. तो ऑपोजिट जेंडर जो है वो आप में क्या स्ट्रेंथ देखता है, क्या वीकनेस देखता है और उनका क्या परसेप्शन है आपके प्रति। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप स्ट्रॉबेरी से चूज कर सकते हैं या फिर अपने ज़ोडिएक साइन से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप ट्री से चूज कर सकते हैं या फिर अपने ज़ोडिएक साइन से चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर वन, अगर आपने स्ट्रॉबेरी को चूज किया या फिर आपका ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं किस तरीके की स्ट्रेंथ और वीकनेस है आपके अंदर। टेन ऑफ कप्स, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है। नेक्स्ट आ रहा है डेथ, अभी मैं आपको ज़ोडिएक साइन बताती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ कॉइन्स, रिवर्स में है, और नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ कॉइन्स। ओके, कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है knight of wands intensity, next आ रहा है ten of wands suppression, next आ रहा है ace of swords consciousness, next है एम्परर द रेबल, और नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास अबंडेंस किंग ऑफ पेंटिकल्स। तो पहले मैं आपको ज़ोडिएक साइन बता देती हूँ, उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। तो यहाँ पे टॉरस एनर्जी है, Aries है, Gemini है, Libra है, टॉरस मैंने बोल दिया था ना, virgo है, Capricorn है, Aries और sagittarius है, scorpio एनर्जी है और pisces एनर्जी भी है यहाँ पर, ठीक है। और मुझे यहाँ पे sagittarius आई थिंक मैंने बोला था, हम्म, वो एनर्जी भी है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा फील हो रहा है आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस में साइमल्टेनियसली बात करूंगी, ठीक है। तो यहाँ पे स्ट्रेंथ आपकी ये है कि आप एक बहुत ज़्यादा फैमिली ओरिएंटेड और केयरिंग लविंग पर्सन हो, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, अपने जेंडर से रेजोनेट करना। तो टेन ऑफ कप्स जो है इमोशनल फुलफिलमेंट को दिखाता है, आप अंदर से खुश रहते हो, आपकी फैमिली बहुत अच्छी है, आपको सपोर्ट करती है, आपका और फैमिली में रिश्ता जो है, जो माँ बाप से है, भाई बहन है या दादा दादी हैं, जो भी हैं, ठीक है, तो उनसे, या इवन आपके पेट भी है या आपके अंदर आपके घर में हाउस हेल्प भी है, तो उनसे जो है आपकी एक अच्छा एक बॉन्डिंग है। तो ऐसा नहीं कहा जा सकता कि आपके घर में बहुत ज़्यादा टकराव हो रहा है या कलेश हो रहा है, ऐसा नहीं है। लेकिन यहाँ पे डेथ भी आया है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स भी आया है, लेकिन अगर इसी फैमिली पे या फ्रेंड सर्कल पे बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम आ जाती है, या जैसे डेथ होता है एक अनएक्सपेक्टेड चीज़ है, या ट्रांसफॉर्मेशन होना, चेंजेस होना किसी भी कारण से, ठीक है, अब कुछ भी हो सकता है, तो उससे जो है आप बहुत ज़्यादा गार्डेड हो, तो उस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा गार्डेड हो जाओगे। एट ऑफ कॉइन्स आया है, फोकस नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे यही चीज़ है, जब तक सब कुछ स्मूथली है, सब कुछ है, तो आप बहुत अच्छे हो, सब कुछ जो है वो कंपैशनेट, केयरिंग, लविंग, हर तरीके की वेल मैनर होना। लेकिन जैसे ही अगर कुछ मुश्किल समय आता है या कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है या ट्रांसफॉर्मेशन की या चेंजेस की ज़रूरत है, अपने आप को उस कंफर्ट जोन से बाहर निकालना, तो जो है आपको थोड़ी कठिनाई होती है। क्योंकि नाइन ऑफ वॉन्ड्स है, ये आपकी वीकनेस की तरीके से कहा जा सकता है कि आप बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हो जाते हो अपने प्रति भी और लोगों के प्रति भी। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ये चीज़ गलत है, लेकिन हाईली कॉशियस हो जाना भी जो है आपको आइसोलेशन मोड में लेकर जाएगा कि आप जो है अकेलापन फील करोगे। अब ये जो है हमारे समाज में इस तरीके का है कि अगर हम प्रोटेक्ट नहीं करते हैं अपने आप को तो भी प्रॉब्लम में पड़ते हैं, और अगर ज़्यादा प्रोटेक्ट करते हैं तो भी प्रॉब्लम में पड़ते हैं। तो यहाँ पे बैलेंस की जो है वो थोड़ी कमी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एट ऑफ कॉइन्स रिवर्स में आया। जैसे ही कुछ प्रॉब्लम होती है, जैसे ही कुछ जो है वो चेंजेस आते हैं, जो आपके कंफर्ट जोन से चेंजेस आते हैं, वो जो है आप अपने काम पे फोकस नहीं कर पाते हो, आप जो है आपका दिमाग घूम जाता है या कहा जाए कि आप परेशान हो जाते हो। कोई भी इंसान हो जाएगा, उसमें कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं है, मेरी कोई जजमेंट नहीं है, बट इसको जो है वो थोड़ा सा लोग नेगेटिव तरीके से भी देखते हैं कि आपको जो है उस समय भी अपने आप को थामना है। तो नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ कॉइन्स है। आप बहुत ज़्यादा टेन ऑफ कप्स और टेन ऑफ कॉइन्स आया है, आप फैमिली ओरिएंटेड और वेल्थ वाइज बहुत ज़्यादा अच्छे रहे होंगे, सॉलिड फाउंडेशन है, लेकिन वो पिलर्स का काम करते हैं। अगर वो आपकी लाइफ में नहीं है, बशर्ते भगवान ना करे किसी के साथ ऐसा कुछ हो, और हर इंसान को वो इफेक्ट करेगा, लेकिन आपके अंदर थोड़ी सी कॉन्फिडेंस की कमी उस समय आ जाएगी। लोगों को ऐसा लगता है, परसेप्शन है उनका, सही है नहीं है ये आप जज करोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स है, इंटेंसिटी है। नाइट ऑफ वॉन्ड्स जो है वो प्लेफुल और एडवेंचरस नेचर है। जैसे मैंने कहा कि फैमिली का सपोर्ट है, वेल्थ का सपोर्ट है, सब कुछ है, तो लोगों को ऐसा भी लगता है कि आपके पास ये सब सपोर्ट है, इस वजह से भी आप बहुत ज़्यादा खुश रहते हो, इस वजह से भी जो है आपको बहुत ज़्यादा मौके मिले हैं, अपॉर्चुनिटी मिली है। अब ये उनका कहना है, आपका नहीं, या सच हो ज़रूरी नहीं। यहाँ पे ये भी चीज़ है कि आपकी स्ट्रेंथ ऐसी है कि आप जो है फन लविंग पर्सन हो, आप चार्मिंग या मैग्नेटिक आपकी पर्सनालिटी है, कोई भी इंसान जो है वो आपकी तरफ खींचा चला आता है, अट्रैक्टिव होता है। और यहाँ पे कोई गलत तरीके से नहीं है, एक ह्यूमन टू ह्यूमन अट्रैक्शन होती है कि अरे देखो वो वहाँ पे ऐसे जा रहा है, तो ज़्यादातर लोग जो है आपके ऊपर फोकस आता होगा, इस वजह से लोग आपको पसंद करते हैं, आपके फन लविंग और एडवेंचरस नेचर को भी पसंद करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ वॉन्ड्स है। टेन ऑफ वॉन्ड्स जो है बैगेज एनर्जी को भी दिखाता है। आप ओवर थिंक करते होगे अपने इमोशंस को, जब भी कुछ प्रॉब्लम होती है या कंफर्ट लेवल से बाहर जाना। जैसे कि मान लीजिए आप एक स्टेट में या एक सिटी में रह रहे हैं, ठीक है, आपकी दादी बाबा से लेकर आप जो है वो वहीं इस, इस सिटी में रहे हो। अब जो है आपको मौका मिला है कि आप न्यू सिटी में जाकर अपने आप को स्टैब्लिश करो, तो आपको बहुत ज़्यादा डर लगने वाला है या प्रोटेक्शन वाली स्थिति है। तो ऐसा नहीं कि करेज नहीं है, लेकिन हाँ एक्सपीरियंस की या हल्के कमी, करेज की कमी है। कुछ लोग जो है वो ईजिली चेंजेस को एक्सेप्ट कर लेते हैं, कुछ लोग नहीं एक्सेप्ट कर पाते हैं। तो आपकी जो वीकनेस है वो यही है कि आप चेंजेस को जल्दी एक्सेप्ट नहीं करते, चाहे वो लोग हों, चाहे वो ड्रेसिंग सेंस हो, चाहे वो खाने पीना हो, चाहे वो कुछ भी हो। तो उस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। स्ट्रेंथ आपकी ये है कि आप बहुत ज़्यादा फन लविंग हो, एडजस्ट कर लेते हो, लेकिन आपको कुछ समय लगता है और ज़्यादा समय ही लगता है। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ सॉर्ड्स है। एस ऑफ सॉर्ड्स जो है वो मेंटल क्लैरिटी को दिखाता है, सच्चाई को दिखाता है। आपकी कॉन्शियस जो है वो आपको सच बताती है कि आप क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो। तो लोग जो है वो ये भी देखते हैं कि आप स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा अवेकन पर्सन हो, आपका जो मन है वो बहुत ज़्यादा साफ है, आप अंदर से जो है ऐसा नहीं करते हो कि बाहर से जो है कुछ और बोला और अंदर से जो है आपकी इंटेंशन गलत है, आप प्योर पर्सन हो। लेकिन ये चीज़ जो है वो एक नेगेटिव सेंस में भी देखी जाती है कि सामने वाला अगर आपको गलत इंटेंशन से देख रहा है या देख रही है या जो भी उसका इंटेंशन अच्छा ना हो, तो आप अपने आप को प्रोटेक्ट तो करना चाहते हो, लेकिन कुछ हद तक कर पाते हो और कुछ हद तक नहीं भी कर पाते हो। तो दोनों चीज़ों में बैलेंस होना ज़रूरी है। नेक्स्ट आ रहा है एम्परर का कार्ड आया, तो एम्परर जो है आपकी अथॉरिटेटिव एनर्जी है, आपकी पर्सनालिटी ऐसी है, पावरफुल है, अट्रैक्टिव है कि लोग जो है आपकी तरफ आते हैं, लेकिन आप सोसाइटी के लिमिटेशंस में कभी-कभी बंध जाते होगे, क्योंकि मैंने वही कहा कि आप आ, कह सकते हैं कि जो कंफर्ट जोन है, जिस चीज़ की तरीके से आपका माइंडसेट बन चुका है, आप उसी माइंडसेट में घूम रहे हो, आप जो है चीज़ों को या एक्सपीरियंसेस को एक्सेप्ट इजीली नहीं करते हो। अब मेरा कोई जजमेंट नहीं है, कुछ लोग कर लेते हैं, कुछ लोग नहीं कर पाते हैं। तो लोगों का यही है कि आपकी स्ट्रेंथ्स तो बहुत सारी हैं, लेकिन आपकी वीकनेस ये है कि आप चेंजेस को एक्सेप्ट नहीं करते, जिसको हटा दिया उसको हटा ही दिया। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स आया, तो आप बहुत ज़्यादा वेल्थ पे ध्यान देते हो। आपकी स्ट्रेंथ ये है कि आप काफ़ी ज़्यादा जो है वेल्थ या बिजनेस माइंडेड हो, ठीक है। तो आपको बहुत अच्छी तरीके से पता है कि किस तरीके से पैसा कमाना है, कैसे कैसे अपने आप को बढ़ाना है और क्यों बढ़ाना है और किस डायरेक्शन में अपने आप को लेके जाना है। इस तरीके से भी आपको एक स्ट्रेंथफुल या पावरफुल पर्सन की तरीके से देखा जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहा है। नेक्स्ट आ रहा है relationship, I am attracted to those people who serve my higher good. अभी मैं आपको बताती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है freedom, I possess the power and the free will to create my own happiness. Next आ रहा है abundance, I am a limitless being and I can manifest whatever I desire in this physical reality. और नेक्स्ट आ रहा है change, I understand that nothing can grow और इवॉल्व विदाउट मूवमेंट। यहाँ पे यही चीज़ है, फिर से चेंज आया है कि आप ये समझ पाओगे और लोग भी चाहते हैं कि मूवमेंट आप करो। अगर आप मूवमेंट करोगे तो आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ोगे और आगे बढ़ोगे तो आपको न्यू अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। तो ऐसा ही नहीं करना है कि जो बिजनेस चल जैसे चल रहा है पुराने समय से तो उसी को बढ़ा रहे हो, उसकी और ब्रांचेस भी जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। एक एग्जांपल देती हूँ कि जैसे मान लीजिए आपके ग्रैंडफादर ने जो है आ, वो छोले भटूरे का बिजनेस स्टार्ट किया, ठीक है, मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ, यमी सा एग्जांपल है। तो उस चीज़ को जो है आपने फिर धीरे धीरे आगे बढ़ाया, तो अब उस पर छोले भटूरे ही नहीं मिल रहे हैं, टिक्की भी मिल रही है, स्वीट्स की भी शॉप हो गई है, पूरा रेस्टोरेंट भी हो गया है, डोसा भी मिल रहा है, बाकी चीज़ें भी मिल रही हैं। तो ऐसे ग्रोथ होती है। उसी तरीके से जो है यहाँ पे ये चीज़ है। नेक्स्ट आ रहा है अबंडेंस। तो आपकी लाइफ में पैसे की कोई कमी नहीं होने वाली है, खुशी की कोई कमी नहीं होने वाली है किसी भी तरीके से, लेकिन आप चेंजेस को बहुत ईजिली एक्सेप्ट नहीं करते या आइडियाज़ को एक्सेप्ट नहीं करते। जैसे एक और एग्जांपल देती हूँ, मान लो कोई चीज़ जो है पहले मिलती थी, ठीक है, और अब जो है मान लो गवर्नमेंट की तरीके से बैन लग गया या उस उस कंट्री से एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा या इंपोर्ट नहीं हो पा रहा, जो भी है एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा, ठीक है, तो आपको उसका कोई ऑल्टरनेटिव ढूंढना पड़ेगा, तभी जो है आप अपना जो है प्रोडक्ट बेच पाओगे। तो उसी तरीके से आपको चेंजेस को एक्सेप्ट करने की जरूरत है। नेक्स्ट आ रहा है freedom. I possess the power and the free will to create my own happiness. आपको फ्रीडम बहुत ज़्यादा पसंद है। अब कुछ लोगों को ये चीज़ पसंद आती है और कुछ लोगों को ये चीज़ नहीं भी पसंद आती है। आप अपनी फ्रीडम के चक्कर में दूसरों की भावनाओं को कभी-कभी ठेस पहुंचा देते होगे, तो ये जो है एक नेगेटिव पॉइंट भी है आपकी पर्सनालिटी में। नेक्स्ट आ रहा है relationships. I am attracted to those people who serve my higher good. तो रिलेशनशिप में भी जो है उन लोगों को रखना पसंद करते हो जो आपके लिए सही है, जो कि काफ़ी हद तक ठीक है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि और लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंच जाती होगी, तो इस वजह से वो एक नेगेटिव तरीके से भी वो देखते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ ऑरेकल कार्ड्स आपके लिए। तो पहला आ रहा है डिवाइन फेमिनिन और डिवाइन मैस्कुलिन। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए सोलमेट्स। यहाँ पे जो है आपको अपना सोलमेट मिलेगा। और नेक्स्ट आ रहा है spend more time to outdoors. तो आप बहुत ज़्यादा काम करते हो या वर्कोहॉलिक हो सकते हो, तो आपसे कहा जा रहा है कि आप नेचर में जाओ या इस तरीके की एनर्जी में रहो। और नेक्स्ट आ रहा है इमोशनल फ्रीडम। तो अपने आप को स्टक नहीं फील करवाना है कि जैसे मान लो फैमिली से अटैचमेंट हर इंसान का होता है, लेकिन ये नहीं कि फैमिली से अटैचमेंट है तो अपनी ग्रोथ की तरफ आगे ही ना बढ़ो, तो ऐसी चीज़ भी नहीं करनी चाहिए। इसी तरीके से लोग आपको देखते हैं। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पे जो है एक डायमंड आया है, तो आपकी शाइन बहुत है, आप में स्ट्रेंथ्स बहुत ज़्यादा है, आप बहुत अच्छा काम कर पाते हो, ओवरऑल बहुत अच्छे हो, लेकिन चेंजेस को एक्सेप्ट करने की इच्छा रखनी चाहिए। नेक्स्ट आ रहा है सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट है, तो जो कंफर्ट जोन है उसको कट ऑफ करना है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे पैरेट आया है, तो पैरेट जो है कम्युनिकेशन स्किल्स को दिखाता है। आप जो है बोलचाल में बहुत अच्छे हो, एक आ, कहा जाता है वाक पटुता, ये जो है हिंदी का शब्द मैंने <laughs> यूज़ करा है, तो थोड़ा हैवी है, आ, सबको समझ आया नहीं आया। उसका मतलब ये होता है कि गिफ्ट ऑफ गैब होना, आ, बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छे से बोल पाना, वो जो है आप में है, और इस वजह से भी लोग आपको पसंद करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं, कुछ लव सॉन्ग भी देख लेते हैं कि लोग आपको किस तरीके से देखते हैं। ओवरऑल एनर्जी मैं देख रही हूँ।
दिल से रे दिल से, तो ये इंटेंस गाना है, आपको इंटेंस इंसान की तरीके से देखते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए आपकी आँखों में घर मूवी का है। तो इसी तरीके के जो है आपकी जो इमोशनल या जो रिलेशनशिप्स है उसमें फिर आप बह जाते हो, तो ऐसी एनर्जी है यहाँ पर। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने ट्री को चूज किया या फिर आपका जोडिएक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस किस तरीके से देखी जाती है। आ रहा है द स्टार, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है, अभी मैं आपको जोडिएक साइन बताती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ सॉर्ड्स, टेम्परेंस, नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स और नेक्स्ट आ रहा है चेरियट। ओके, कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है ace of cups, going with the flow. Next आ रहा है seven of cups, projection. Next आ रहा है ट्रांसफॉर्मेशन, डेथ का कार्ड आया है। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स, पॉसिबिलिटीज और नेक्स्ट आ रहा है नथिंगनेस, हायरोफेंट की एनर्जी आई है। तो यहाँ पे जो प्रोमिनेंट जोडिएक साइन है वो पहले मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे है Aries है, sagittarius है, यहाँ पर scorpio एनर्जी है, Taurus एनर्जी है, cancer है और pisces एनर्जी भी है, हम्म, और scorpio एनर्जी भी मैंने बोल दिया था, ठीक है। cancer, pisces, scorpio की एनर्जी है और यहाँ पे Libra एनर्जी भी है और aquarius एनर्जी भी है, sagittarius भी है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है लोग आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस, जो भी आपका जेंडर हो, आप अपने जेंडर से रेजोनेट करना। यहाँ पर जो है आपको एक हीलिंग ऑरा में देखा जाता है। आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली वाइज पर्सन हो, आपको पता है, आपकी लाइफ एक्सपीरियंसेस बहुत ज़्यादा होंगे, आप दिखने में भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होंगे, सुंदर होंगे। आपकी स्किन का जो कलर है, या कलर नहीं कहना चाहिए, जो कॉम्प्लेक्शन है वो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, आप ग्लो जो है वो रहता होगा। ज़रूरी नहीं है आप जो है चाहे गोरे रंग के हो, चाहे मीडियोकर रंग के हो, चाहे थोड़ा डार्किश हो, लेकिन उसके ऊपर ग्लो जो है वो बहुत ज़्यादा रहता है। आपकी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा साफ सुथरी है, आप हाइजीनिक लेवल वाले इंसान हो। और जैसे कि होता है कि ब्लेमिशेस आ जाते हैं या फिर पिंपल्स हो जाते हैं, आपके नहीं है, तो आप जेनेटिकली भी जो है काफ़ी ज़्यादा ब्लेस्ड हो। यहाँ पे नेक्स्ट है नाइट ऑफ सॉर्ड्स आया। नाइट ऑफ सॉर्ड्स जो है वो एक इम्पल्सिव पावर को भी दिखाता है, लेकिन चैलेंजेस के सामने हार ना मानने वाले इंसान को दिखाता है। तो आप एक वॉरियर वाली एनर्जी में हो, चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो लाइफ में, आप जो है वो आ, हार नहीं मानते हो, चाहे कुछ भी हो जाए। तो इस तरीके की चीज़ है, जैसे कहा जाता है कि आंधी आए तूफान आए मैं तो अपना काम करूंगा, तो वो वाली सिचुएशन है। और आपका हर लाइफ में हर फ्रंट पे जो है इसी तरीके का नेचर रहता है। नेक्स्ट आ रहा है टेम्परेंस का कार्ड आया, तो टेम्परेंस जो है वो sagittarius एनर्जी को दिखाता है। आप इमोशनली बैलेंस्ड पर्सन हो, आपको पता है आप क्या चाहते हो, क्यों चाहते हो और आप काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टेड हो। लोगों को ऐसा लगता है कि आपकी ये स्ट्रेंथ है कि आपके साथ कितना भी मान लीजिए कोई बुरा करना चाहे, फिर भी जो है ईश्वर आपको प्रोटेक्ट कर रहा है या कर रही है, जिस भी आप डेटी में या देवी में, देवता में, जिसमें भी आप मानते हो, तो उस तरीके से जो है आपको प्रोटेक्ट किया जा रहा है इस वजह से क्योंकि आप उनके बहुत ज़्यादा प्रिय हो। तो आपको एक गॉड गॉड के चाइल्ड की तरीके से देखा जाता है कि कुछ भी हो जाए लेकिन आप जो है वो प्रॉब्लम से निकल ही बाहर आओगे। यहाँ पर टू ऑफ कप्स भी आया है, चेरियट भी आया है। तो आप लविंग पर्सन हो, केयरिंग पर्सन हो, जेंटल पर्सन हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, सॉफ्ट स्पोकन हो, वेल मैनर्ड हो और जैसे मैंने पहले भी कहा था कि हाइजीनिक हो, तो ये नहीं कि गंदे कपड़े ही पहने घूम रहे हो या नहाए नहीं हो, <laughs> ये सब नहीं है। आपकी जो आदतें हैं वो बहुत अच्छी हैं, डिसिप्लिन्ड इंसान हो। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट का कार्ड है। चेरियट जो है वो सक्सेस को, विक्ट्री को दिखाता है, लेकिन दो चेहरे को भी दिखाता है। अगर आपका एक अच्छा चेहरा है तो आपका एक रूड चेहरा भी है, आपका एक हार्शनेस भी है। अब इस चीज़ को जो है कुछ लोग नेगेटिव तरीके से लेंगे, लेकिन मैं तो स्ट्रेंथ की तरीके से देखना चाहूँगी कि अगर कोई इंसान सॉफ्ट स्पोकन है तो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर सामने वाला लड़ रहा है या भिड़ रहा है तो आप जो है अपनी पावर्स ना दिखाओ। आ, मुझे ये ऐसा चीज़ बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, उसको मैं नेगेटिव नहीं देखती हूँ, लेकिन कुछ लोग देखते होते हैं तो उसी तरीके की है। आप जो है अपने लिए स्टैंड लेना पसंद करते हो, तो आपको जो है बहुत सारे लोग love करते हैं, या love मैंने एक रोमांटिक सेंस में नहीं, एक प्लेटोनिक वे में कहा है, और आपकी केयर करते हैं और आपको पसंद करने वाले भी हैं, लेकिन कुछ लोग जेलस होने वाले भी हैं और कुछ हेटर्स भी हैं आपके, कि उनको ऐसा लगता है कि हमारी जो है इस इंसान के ऊपर नहीं चल पा रही है, ये हमारे अंडर नहीं आ पा रहा है, ये हमें फॉलो नहीं कर रहा है। तो इस तरीके की भी यहाँ पे सिचुएशन है, हम इसकी सक्सेस को कैसे रोकें, तो ये चीज़ भी है आपके लिए। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स है। आप दिल से बहुत ज़्यादा प्यारे हो, अच्छे हो, ह्यूमैनिटी वाली बातें करते हो और ऐसा नहीं है कि सिर्फ बातें ही करते हो और जो है गलत काम करते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप जो है वो जैसे छोटे बच्चे हो गए या जो है आपसे इकोनॉमिकल स्टैंडर्ड में थोड़े कम हो तो भी जो है उनसे रिस्पेक्टफुली बात करना, तो आपकी जो मैनर्स हैं वो दिखती हैं। आपकी ऐसी नहीं है कि ओए ये करियो, वो वाला चीज़ नहीं है। आपका ये रहता होगा कि हाँ भैया ये कर दो, तो वो वाली सिचुएशन है और आप ज़्यादातर इसी तरीके के मोड में रहते हो। नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ कप्स है, तो लोगों को ऐसा लगता है कि आप कंफ्यूजन क्रिएट करते हो, लोग आपको समझ नहीं पाते हैं, उनको ऐसा लगता है कि कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि यार ये लीडरशिप वाला क्वालिटी का इंसान है और कभी लगता है ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, मैं किस चेहरे को जो है एक्सेप्ट करूँ। तो आप लोगों को जो है मिस्टीरियसनेस में या कंफ्यूज रखना पसंद करते हो, ये आपकी एक पर्सनालिटी है। या ये कह सकते हैं कि जैसे कहा जाता है आ, मैंने कहीं सुना था, पता नहीं टीवी में सुना था, कहीं और सुना था कि एड़ा बन के पेड़ा खाना, कुछ ऐसा होता है, I don't know <laughs> मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। तो वो चीज़ है यहाँ पर कि अपने आप को बेवकूफ़ दिखाना शुरुआत में और अपना प्रॉफिट लेना, काम करना और निकल लेना, तो वो वाली सिचुएशन है। तो अंदर से आप बहुत ज़्यादा क्लेवर हो, लेकिन ऊपर से आप ऐसे ही दिखाते हो कि कोई बात नहीं, चलने दो, कोई बात नहीं, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन है। नेक्स्ट आ रहा है ट्रांसफॉर्मेशन है। ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो डेथ को दिखाता है, बहुत ज़्यादा चेंजेस को दिखाता है, ड्रास्टिक चेंजेस को दिखाता है आपकी लाइफ में, क्योंकि स्टार का कार्ड है, स्टार जो है हमेशा टावर के कार्ड के बाद ही आता है। आपकी लाइफ में अनएक्सपेक्टेड चेंजेस आए होंगे या नेगेटिव कोई चीज़ रही होगी या मिस्टीरियस चीज़ रही होगी, लोगों को नहीं पता है, लेकिन आपकी जो डेप्थ है या कॉम्प्लेक्स नेचर है वो ये जताता है कि आपने अपनी पेनफुल मेमोरीज को या पेनफुल जो सर्कमस्टांसेस है उनको ओवरकम किया है। कैसे किया है लोगों को नहीं पता, और वो क्या पेनफुल मेमोरी है या कुछ और है वो भी लोगों को नहीं पता, लेकिन उन्हें ऐसा महसूस होता है कि आपने अपनी लाइफ में बहुत कुछ देखा है। इस वजह से जो है वो आपके लाइफ एक्सपीरियंस को, चाहे आपकी यंग एज ही हो क्यों ना हो, लेकिन आपके लाइफ एक्सपीरियंस इतने ज़्यादा हैं कि लोग आपको एक्सेप्ट करते हैं और रिस्पेक्ट भी करते हैं, आपकी एडवाइस को या आपकी बातों को बहुत अच्छी तरीके से सुना जाता है। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स है। टू ऑफ वॉन्ड्स जो है वो डिसीजन मेकिंग को दिखाता है। आप अपनी लाइफ में डिसीजन लेना और किस तरीके से आगे बढ़ना है वो आप डिसाइड करते हो यूजुअली। ऐसा नहीं है कि आप अपने पेरेंट्स की या फ्रेंड सर्कल की या सिबलिंग्स की हेल्प नहीं लेते होगे, लेते होगे, लेकिन उसके बावजूद जो है आपका लास्ट जो डिसीजन है वो आपका ही होगा। जब तक आप एक्सेप्ट नहीं करते हो तब तक आप किसी को भी एक्सेप्ट नहीं करोगे, उस डिसीजन पे नहीं जाओगे जो आपके लिए सही नहीं है। तो काफ़ी ओपिनियनेटेड पर्सन हो आप। नेक्स्ट आ रहा नथिंगनेस है, हायरोफेंट है। हायरोफेंट जो है वो एक इसी तरीके का कार्ड है कि आपको बहुत नॉलेज है। नॉलेज है वो इस तरीके की नॉलेज है कि जिसको वर्ड्स में एक्सप्रेस कर पाना या किसी किताब से या कोई कोर्स करके या डिग्री से सीख पाना बड़ा कठिन है। तो आपका ये गॉड गिफ्ट है कि आपको इस तरीके से विजडम या नॉलेज मिली है। आप एक ओल्ड सोल हो सकते हो जिस वजह से आपको आ, सारे एक्सपीरियंसेस याद रहते हैं। हालांकि आपको अपनी पास्ट लाइफ नहीं याद होगी, किसी को भी नहीं याद रहती, लेकिन वो एक्सपीरियंस जो है वो आप कैरी कर रहे हो। तो छोटी ही एज में जो है आप वाइज बहुत ज़्यादा हो, और हो ये भी हो सकता है कि आप जो है पुराने समय में, मतलब पुरानी जो लाइफ रही होगी आपकी पास्ट लाइफ, उसमें शामन भी हो सकते हो। तभी जो है आप स्पिरिचुअल भी काफ़ी ज़्यादा हो गए और आपका ईश्वर से बहुत ज़्यादा एक अपना ही कनेक्शन है और ईश्वर आपको अपने आप प्रोटेक्ट करते हैं, आपको कोई भी नुकसान नहीं होने देते हैं। इस वजह से लोग कहीं जेलस भी फील करते हैं और इस तरीके से वो आपकी स्ट्रेंथ्स को भी देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है ग्रोथ।
I want to expand my consciousness and my awareness. Next आ रहा है grief. I understand that losing something something is an opportunity to appreciate it. Next आ रहा है empathy. I am open to seeing both sides of a situation. और नेक्स्ट आ रहा है surrender. I can release my need to control. तो आपने काफ़ी कुछ सीखा है, आपने ईश्वर के सामने सरेंडर किया है, आप अपने इमोशंस को जो है कैरी रखते हो, जिसके सामने दिखाने उसके सामने दिखाते हो, जिसके सामने नहीं दिखाने उसके सामने नहीं दिखाते हो। नेक्स्ट आ रहा है ग्रीफ आया है, तो पेनफुल है, कुछ ना कुछ पेन है, किसी के बिछड़ जाने का पेन है, कोई जो है हो सकता है उनकी डेथ ही हो गई हो, हो सकता है फैमिली में सिचुएशन अच्छी ना हो, हो सकता है कि फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स की वजह से आपने अपनी इच्छाओं को मारा हो, तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन उस चीज़ का पेन आपके अंदर है और उस चीज़ का एहसास आपके अंदर है। तो आप लाइफ में सब कुछ बिल्ड भी कर लोगे तो भी जो है वो चीज़ आपके दिमाग में हमेशा रहेगी। वो इम्पैक्ट जो है वो आपको एक तरीके से सिखाया भी है, आपकी डेस्टिनी में भी है, लेकिन आप उस पेन से उबर नहीं पाओगे। एक मैं ये नहीं कहूँगी कि आप डिप्रेस रहोगे, एंशियस रहोगे, खुश नहीं रहोगे, ऐसा नहीं है, लेकिन जो हमारे मन में, जैसे आपको एग्जांपल देती हूँ, आपको कोई एक्सीडेंट हो गया है, भगवान ना करे लेकिन एक्सीडेंट हो गया है, तो आपको जो है स्टिचेस लगे हैं। अब वो स्टिचेस ठीक हो जाएँगे, दवाई भी आप खा लोगे, समय के साथ हील भी हो जाएगा, लेकिन उसके बावजूद आपके चेहरे पे या आपके शक्ल पे या जहाँ पे भी आपके बॉडी पार्ट पे वो स्टिचेस लगे हैं, वो सारी ज़िंदगी वहीं पे रहेंगे। तो वो जो है एक निशान पड़ गया है कि वहाँ पे कुछ हुआ था, क्या हुआ था ये आपको पता होगा या आपके पेरेंट्स को पता होगा, लेकिन वो कुछ हुआ था और वो चीज़ आपको हमेशा याद रहेगी। तो वो एक प्रोमिनेंट जो सिग्निफिकेंट लाइफ का पार्ट हुआ है, वो जो है उसकी वजह से आपको हमेशा याद रहेगा, आप कभी भूल नहीं पाओगे। नेक्स्ट आ रहा है ग्रोथ आया है, तो ग्रोथ जो है आपकी स्ट्रेंथ ये है कि आप हमेशा बढ़ते रहते हो, आगे बढ़ते रहते हो, ग्रोथ रखते हो। लेकिन बहुत सारे लोगों को ये चीज़ जो है वो ऐसी भी लगती है कि क्यों ग्रोथ हो रही है, तो जेलेसी वाली यहाँ पे एनर्जी है। वीकनेस तो नहीं कह सकते, लेकिन जेलेसी वाली एनर्जी है। वीकनेस ये थी पहले कि आप जो है ईश्वर से बहुत ज़्यादा गुस्सा थे, लेकिन अब जो है वो धीरे धीरे आपकी एनर्जी में या परसेप्शन में चेंज आ रहा है। चलिए देखते हैं कुछ ऑरेकल कार्ड्स। प्रॉस्पेरिटी, तो पैसे की कोई कमी नहीं होगी अगर बचपन इस तरीके का निकला है, हो सकता है हर एक इंसान की परिस्थितियां अलग होती है, कोई जजमेंट नहीं है, तो उस चीज़ में आप अच्छा कर पाओगे। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए ब्यूटी, नेक्स्ट है इनर पीस, और एक और देख लेते हैं बाउंड्रीज। तो आपने बाउंड्रीज को रखना सीखा है, किस तरीके से कहाँ पे क्या बोलना है, कैसे बोलना है, किसको अपनी ज़िंदगी में लाना है, नहीं लाना है, वो आपके ऊपर है। नेक्स्ट आ रहा है इनर पीस। आप अपने सुकून को, इनर पीस को बहुत ज़्यादा महत्व देते हो, इस वजह से भी आपको बहुत ज़्यादा वाइज पर्सन के तरीके से देखा जाता है। नेक्स्ट आ रहा ब्यूटी। तो जैसे मैंने कहा कि चेहरे पे कोई स्टिचेस लग गए हैं या कुछ और हो गया है, तो वो चीज़ जो है वो आपको एक आइडिया या इनोवेशन भी दिया होगा कि अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो मुझे क्या करना चाहिए, तो वो चीज़ से भी जो है आप पैसा कमा पाओगे। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पे जो है ओम आया है तो काफ़ी स्पिरिचुअल पर्सन हो आप, बार बार यही चीज़ आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है आउल विद अ की आई है तो वही विजडम है। और नेक्स्ट आ रहा है ट्री ऑफ लाइफ है, तो ट्री ऑफ लाइफ जो है आई थिंक टीपू सुल्तान के कुछ uh, उसमें था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है कि मैं क्या कह रही हूँ। मैंने कभी किताब में पढ़ा था जब मैं स्टडीज़ में थी, तो तब जो टीपू सुल्तान का कुछ ऐसा था कि कुछ उनका स्टैम्प थी, पता नहीं क्या था, आई डोंट नो, आपके बोर्ड बोर्ड्स की बुक्स में मिल जाएगा, इस पे क्वेश्चन भी आता है ऑलमोस्ट हर साल। तो ट्री ऑफ लाइफ से कुछ रिलेटेड होता है, टीपू सुल्तान से रिलेटेड, तो ऐसी चीज़ भी यहाँ पर है और फैमिली ओरिएंटेशन यहाँ पर है। तो चलिए देख लेते हैं कुछ सॉन्ग कैसे लोग आपको देखते हैं। एक ऐसे ही feelings में मैं देख रही हूँ, जनरल एनर्जी। तो आपके लिए आ रहा है तुमसे भी ज़्यादा, तो आप बहुत ज़्यादा गिविंग पर्सन हो, इमोशनल पर्सन हो। नेक्स्ट आ रहा है रांझना शेरशाह मूवी का, तो रांझना जो है वो विक्रम बत्रा पे बनी है, आई थिंक मैंने सही नाम लिया है। तो वो जो है कारगिल में शहीद हुए थे, तो उसी तरीके का आपका नेचर रहा होगा। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए ए काश के हम, कभी हाँ कभी ना मूवी का है। और एक और देख लेते हैं, you are beautiful James Blunt का, तो उस तरीके की ही एनर्जी है यहाँ पर कि आपको लोग इसी तरीके से देखते हैं। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.